आज के इस वीडियो के अंतर्गत देखिए, आज हम कक्षा नौवीं का विषय समाज विज्ञान का एक महत्वपूर्ण प्रश्न का अध्ययन करने जा रहे हैं कि भारत की वनस्पति में इतनी विविधता क्यों है, यानी कि जो भारत की वनस्पति पेड़ पौधे हैं उनमें इतनी विविधता क्यों आ गई है। तो इस उत्तर के माध्यम से हम समझेंगे। तो आइए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं।
इसका कारण है जलवायु। क्या है इसका कारण? जलवायु। जलवायु यानी कि बारिश, कहे तो वर्षा। तो देखिए, भारत में हर जगह पर बारिश एक समान नहीं होती। आपने कभी भी देखा है कि देखिए इस गांव में तीस परसेंट पानी पड़ा तो इस गांव में भी दूसरे गांव में तीस परसेंट पानी ही है, ऐसा कभी आपने देखा है? नहीं देखा। तो कई ऐसे देश है जहाँ पर तीस परसेंट पानी होता है यानी कि बारिश होती है, कहीं पर सत्तर परसेंट बारिश होती है और कहीं पर दो सौ परसेंट बारिश होती है। तो इसकी वजह से ही भारत की जो वनस्पति है उसमें हमें भिन्नता देखने को मिलती है। किसके कारण? जलवायु के कारण। तो आप इस प्रश्न को कैसे लिखेंगे? तो देखिए कि दक्षिण से लेकर कहाँ से? दक्षिण भारत से लेकर उत्तर ध्रुव तक विविध, देखिए विविध यानी कि भिन्न प्रकार की जलवायु के कारण भारत में अनेक प्रकार की वनस्पतियां पाई जाती है। यह किसके कारण होता है? जलवायु के कारण, क्योंकि दक्षिण से लेकर ध्रुव और उत्तर तक विभिन्न प्रकार की जलवायु होती है, जिसके कारण ही भारत में अनेक प्रकार की वनस्पति पाई जाती है, जो समान आकार के अन्य देशों में बहुत कम मिलती है। और यहाँ लगभग सैतालीस हजार प्रकार के पेड़ पौधों में पाए जाते हैं। कितने पेड़ पौधों में पाए जाते हैं? सैतालीस हजार प्रकार के पेड़ पौधों में लगभग पाए जाते हैं। तो क्या है प्रश्न? कुछ भी नहीं है। देखिए एक बार और रिपीट कर लेते हैं कि दक्षिण से लेकर उत्तर ध्रुव तक विविध यानी कि विभिन्न प्रकार की जलवायु के कारण भारत में अनेक प्रकार की वनस्पति पाई जाती है, जो समान आकार के अन्य देशों में बहुत कम मिलती है। और यहाँ लगभग सैतालीस हजार प्रकार के पेड़ पौधों में पाए जाते हैं। तो आपको प्रश्न अच्छे समझ में आया होगा तो आप अच्छे से स्क्रीनशॉट लीजिए और कंप्लीट कीजिए।